भाई साब इंफिनिक्स ने आज इंडियन मार्किट के अंदर अपना नया बजट स्मार्टफोन लांच कर दिया है जो कि है इंफिनिक्स का होट 12 प्ले अभी जो स्मार्टफोन है इसकी कीमत 9000 से नीचे है मतलब कि under 9000 रुपे प्राइस सेग्मेंट का यहाँ पे एक स्मार्टफोन हो जाता है बहुत सारे लोग इसे खरीदने में इंट्रेस्टिड हैं लेकिन वो यहाँ पे यह जानना चाते हैं क्या इसके उपर वो BGMI PUBG जैसे जो गेम है वो यहाँ पे खेल पाएंगे ठीक से या फिर नहीं खेल पाएंगे क्योंकि बहुत सारे लोग का जो बजट है वो कम है और वो इस प्राइस पे स्मार्टफोन को खरीदना तो चाते हैं लेकिन वो यह भी चाते हैं कि वो इसके उपर गेमिंग भी करें तो इस वीडियो के अंदर बिल्कुल सिंपल सा छोटा सा अंसर मैं आपको देने वाला हूँ कि भाई आपको इस स्मार्टफोन BGMI जैसे गेम खेलने के लिए यहाँ पे खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए जो चले दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं तो देखिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि देखिए चार चीज़े होती हैं इसके बाद तीसरी one of the most important thing से बोल सकते हैं बैटरी भी बड़ी यहाँ पर होनी जरूरी हो जाती है क्योंकि long जो duration के आपके gaming sessions है उने handle करने के लिए बड़ी बैटरी भी तो होनी चाहिए उसके बाद चौती चीज यहाँ पर आती है RAM कि भाई RAM एक ठीक ठाक size की होनी यहाँ पर जरूरी होती है क्योंकि जो BGMI PUBG जैसे game है वो काफी ज़ादा जगा लेते हैं यहाँ पर आपके RAM के अंदर जिस टाइम पर रन कर रहे होते हैं आपके smartphone के उपर दोस्तों इन चारों चीजों को मद्दे नजर रखते हुगे हम देखते हैं क्या Infinix का जो Hot 12 Play है उनके अंदर ये चारों चीजे आपको ठीक ठीक देखने को मिलती है इसके price के हिसाब से और क्या BGMI खेलने के लिए वो ठीक है या फिर नहीं है तो सबसे वहले दोस्तों performance की बात करते हैं तो देखिए अगर आप Infinix Hot 12 Play को देखते हैं तो यहाँ पर आपको जो chipset देखने को मिलता है वो है Unisock का T610 अब ये वालो जो chipset है अगर आप इसे direct compare करते हैं किसी MediaTek के chipset के साथ तो आप बोल सकते है MediaTek Helio G80 या G85 के बराबर का chipset यहाँ पर हो जाता है क्योंकि सेम उसी की तरह यहाँ पर भी आपको इसके अंदर जो दो performance score है ये का OctoCore chipset है लेकिन उसके अंदर से जो दो performance score है वो Cortex A75 वाले देखने को मिल जाते हैं क्योंकि काफी अच्छे कासे performance score यहाँ पर हो जाते है और Mali G52 वाला यहाँ पर आपको GPU देखने को मिल जाता है तो हाँ अगर आप यहाँ पर BGMI की बात करते हैं तो हाँ यह जो processor है काफी decently इस game को handle यहाँ पर कर लेगा और अगर आप graphic settings की यहाँ पर बात करते हैं BGMI की Infinix की hot 12 play के उपर तो यहाँ पर आप smooth और balanced के अंदर ultra 40 fps तक यहाँ पर खेल पाओगे तो मतलब कि 40 fps तक की जो gaming है वो यह smartphone है Infinix का hot 12 play यहाँ पर अराम से निकाल देगा अब इसके बाद दूसरी चीज़ जो यहाँ पर important आती है वो आती है इस smartphone की display की भाई display कैसी है क्योंकि बड़ी display होनी चाहिए और साथ में smooth भी यहाँ पर होनी जरूरी हो जाती है तो यहाँ पर Infinix hot 12 play के अंदर आपको 6.82 इंचिस का seriously बड़ा display देखने को मिलता है इस price range में under 9000 के price segment में आपको देखने हो मिल रहा है तो display भाई बड़ी भी है उपर से IPS LCD panel है तो display की quality भी अच्छी है smooth भी है और जो touch latency है वो भी high touch sampling rate की विए से कम यहाँ पर हो जाती है तो display की तरफ से भी कोई भी शिकायत यहाँ पर आपको नहीं आएगी यहाँ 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 पर एक चीज़ आप बोल सकते हो कि भाई जो display है इस smartphone की वो only HD plus resolution वाली है मतलब भी full HD display यहाँ पर नहीं है लेकिन अगेन यहाँ पर price range पर आप display से खरीद रही हो तो उस हिसाब से देखें तो भाई ठीकी यहाँ पर हो जाती है इसके बाद बात का लेते हैं तीसरे factor की जो की battery यहाँ पर हो जाती है तो भाई यहाँ पर battery नहीं स्मार्टफोन में seriously battery दिया गया है क्योंकि 6000 mAh की battery यहाँ पर आपको दी गई है और इसके बाद आती है अगेन performance के लिहाँ से एक बहुत important चीज जो की होती है RAM जो की भाई यहाँ पर आपको देखने को मिलती है 4GB की RAM और साथ में 64GB की ROM मतलब की internal storage अब यहाँ पर एक अच्छी बात है कि 4GB की RAM तो देखने को मिलती है उसे के साथ में आप 3GB और expand कर सकते हो virtual RAM के जरिये से इसके अंदर वो option आपको देखने को मिल जाता है settings के अंदर हाला कि जो virtual RAM है वो भी बहुत जादा काम की नहीं होती है लेकिन यहाँ पर है क्या देखिए माली जी आप game खेल रही है और आपकी जो 4GB की RAM है वो overload यहाँ पर हो जाती है एक तरह के फूल हो जाती है अगर आप जो virtual RAM है उस option को on कर लेते है settings में ते तो जो आपकी जो इतनी important apps नहीं है जैसे कि जो बड़ी apps नहीं है gaming को छोड़ के जो बाकी apps है वो उस RAM के अंदर shift हो जाती है कुछ हद तक तो इस वज़े से आपकी जो gaming है उसके उपर जादा effect नहीं पड़ेगा utilization RAM का जो gaming के लिए वो ठीक से यहाँ पर हो पाएगा तो यह चीज है तो RAM के लिहाद से भी यहाँ पर ठीक है भाई इस price है जो में 4GB की RAM मिल रही है काफी सही चीज यहाँ पर हो जाती है तो फानले दोस्तों बात आजाती है कि आपको Infinix का Hot 12 Play गेमिंग के लिए यहाँ पर खरीदना चाहिए यहाँ नहीं खरीदना चाहिए तो देखिए अगर आपका budget अभी 9000 रुपे से कम का है आपको 8000-9000 रुपे के अंदर कोई smartphone चाहिए तो भाई आप जरूर से खरीद सक चैनल भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है और बड़ी डिस्प्ले है performance भी ठीक है इन सब को मिला के काफी अच्छा package यहाँ पे हो जाता है smartphone अंडर 9000 रुपी प्राइसिंग के अंदर तो अगर आप खरीदना चाहते हैं इसके उपर gaming भी करना चाहते है BGMI तो वही 40 fps तक की gaming जो बाकी smart phones में भी इस price में आप कर सकते हो वो आप इस पे भी कर सकते हो तो बिल्कुल से खरीज सकते हो gaming के लिए अगर आपको smartphone पसंदा रहे तो तो बैस दोस्तों मुझे उम्मीद आपको वीडियो पसंदा है तर वीडियो को like ज़रूर कर देना भाई चैनल बि मिलता हो हमें शेक तर आप से नेक्स्ट वीडियो में अब तक के लिए बाई एंड टेक केर